सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल TargetTeacherJob और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। दोस्तों, आज हम DELED 3rdSemester का सामाजिक अध्ययन विषय देखेंगे और ये है आपका राजन सीरीज से। तो दोस्तों, यहाँ पर हम लोग पढ़ रहे थे अति लघु उत्तरीय प्रश्न, जिसमें हम लोग 98 तक पढ़ चुके थे और आज देखेंगे हम 99 से। तो चलिए शुरू करते हैं। सहारा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? तो दोस्तों ये है आपका अफ्रीका महाद्वीप में। सहारा मरुस्थल कहाँ है? अफ्रीका महाद्वीप। क्लियर। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 100 है, व्यापार के द्वारा वस्तुओं को दूसरे देश में बेचना क्या कहलाता है? तो उसको क्या कहते हैं दोस्तों? निर्यात कहते हैं। जो भी वस्तुएं हम अपने देश से दूसरे देश में बेचते हैं उसको क्या कहते हैं? निर्यात कहते हैं, यानी कि एक्सपोर्ट। और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 101 है, समवर्ती सूची के विषयों पर कौन सी सरकार कानून बना सकती है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए समवर्ती सूची के विषय पर केंद्र व राज्य की सरकारें कानून बनाती हैं, लेकिन दोस्तों अगर वरीयता की बात कहें तो ज़्यादा वरीयता केंद्र सरकार के कानून को दी जाती। केंद्र सरकार जो भी कानून बनाता है समवर्ती सूची के विषय में उसको ज़्यादा मान्य किया जाता है। क्लियर। यहाँ पर देखिए 102 क्वेश्चन नंबर है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल लिखिए, इसके एक तिहाई सदस्य कितने वर्ष बाद अवकाश ग्रहण करते हैं? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए राज्यसभा के सदस्यों का जो कार्यकाल होता है वो छः वर्ष का होता है। इसके एक तिहाई सदस्य दो वर्ष बाद अवकाश ग्रहण करते हैं। यानी कि दोस्तों ये जो आपकी राज्यसभा होती है ये एक अस्थायी सदन होता है, ये कभी भी भंग नहीं होता है। जिस तरह से लोकसभा एक निम्न सदन भी है और दूसरी बात लोकसभा कभी भी भंग हो सकती है। क्लियर। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 103 है, भारतीय संसद किससे मिलकर बनी है? तो दोस्तों जो भारतीय संसद है वो राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर बनी है। तो दोस्तों ये है आपका संसद आप, आपका आर्टिकल 79 में। क्लियर। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 104 है, भारत में पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुई? तो दोस्तों पंचवर्षीय योजना 8 दिसंबर 1951 से 1956 को प्रथम पंचवर्षीय योजना के विषय में यहाँ पे पूछा जा रहा है कि भारत में प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुई? तो ये 8 दिसंबर 1951 से 1956 तक इसका जो काल था। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 105 पर डच महल कहाँ है? तो डच महल केरल में है तथा इसका निर्माण पुर्तगालियों द्वारा पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में किया गया था। डच महल। क्लियर।
यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 106 पुराना किला कहाँ है? पुराना किला दिल्ली में है। इसका निर्माण शेरशाह सूरी द्वारा 1540 से 44 ईस्वी में किया गया था। क्वेश्चन नंबर 107 देखिए, अकबर का मकबरा कहाँ है? तो दोस्तों सिकंदरा जगह है, फतेहपुर सीकरी के पास पड़ती है, ये उत्तर प्रदेश में है और निर्माण करता है जहांगीर 1613 ईस्वी में। क्लियर? यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 108 है, जहांगीर महल अकबर का किला कहाँ है? तो दोस्तों आगरा फोर्ट उत्तर प्रदेश में, इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, निर्माणकर्ता अकबर। क्लियर? यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 109 है, शीश महल, खास महल और दीवाने खास कहाँ है? तो यह सभी महल आगरा में है तथा इसका निर्माण शाहजहां ने किया था। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 110 है, भारतीय संसद के दोनों सदनों की बैठ, संयुक्त बैठक किस संबंध में आहूत होती है? तो साधारण विधेयक के संबंध में दोनों सदनों की जो संयुक्त बैठक होती है वो बुलाई जाती है। क्लियर? यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 101 है, भारत की जलवायु को क्या कहते हैं? तो उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु कहते हैं। हमारी जो भारत की जलवायु उसके क्या कहते हैं? उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु। क्लियर? और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 112 भारत में सिंचाई के साधन का संक्षिप्त विवरण दीजिए। तो दोस्तों कुआं व नलकूप के द्वारा जो सिंचाई होती है वो इकसठ प्रतिशत सिंचाई के भाग में अगर हम देखें तालाब तीन प्रतिशत है सिंचित भाग, और नहर है चौबीस प्रतिशत और अन्य स्रोत हैं ग्यारह प्रतिशत। क्लियर? तो ये सिंचाई के साधन का संक्षिप्त विवरण है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 113 है, विश्व का सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र वाला देश कौन सा है? तो चीन 21 प्रतिशत और भारत 20.2 प्रतिशत सिंचित क्षेत्र है। क्लियर? यहाँ पर देखिए सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र की बात हो रही है तो यहाँ पर देखिए चीन हमसे थोड़ा ही आगे है। क्वेश्चन नंबर 114 है कि वर्तमान समय में सिंचाई के प्रमुख साधन बताइए। तो दोस्तों कुआं, नहर व नलकूप सिंचाई के प्रमुख साधन है। क्वेश्चन नंबर 115 देखें तो फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई? दोस्तों यहाँ पर फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की बात हो रही है तो ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह ईस्वी में एक सहकारी कंपनी थी। इस पर व्यापारी का नियंत्रण ना होकर राजा का पूर्ण नियंत्रण था। फ्रांसीसियों का मुख्य उद्देश्य भारत में व्यापार कर पूंजी एकत्र कर मेडागास्कर में उपनिवेश स्थापित करना था। तो दोस्तों यहाँ पर ये ईस्ट इंडिया कंपनी समझकर आप अंग्रेजों से संबंधित ना समझिएगा। यहाँ पे देखिए आगे साफ-साफ लिखा है कि ये फ्रांसीसियों से संबंधित है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 116 है, असीरगढ़ का युद्ध कब हुआ था? असीरगढ़ का युद्ध 1601 ईस्वी में अकबर द्वारा लड़ा गया अंतिम युद्ध था।
क्वेश्चन नंबर 117 है कि प्लासी का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में लॉर्ड क्लाइव ने सिराजुद्दौला को इसमें पराजित किया था, यानी कि लॉर्ड क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच हुआ था। ये जो सिराजुद्दौला था ये अवध का नवाब था। क्लियर? यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 118 जो है इसमें बक्सर का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो दोस्तों बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में अंग्रेजों ने मीर कासिम, शुजाउद्दौला एवं अहमद शाह की संयुक्त सेनाओं को पराजित किया था। तो दोस्तों यहाँ पर जो बक्सर का युद्ध हुआ था वो अंग्रेज और मीर कासिम शुजाउद्दौला की जो स, स, और अहमद शाह की जो संयुक्त सेना थी इसको पराजित किया था। क्लियर? यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 119 है, बंडी वांडीवास का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो 1760 ईस्वी में दक्षिण भारत में हुए इस युद्ध में अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को पराजित किया था। क्लियर? ये किस युद्ध के नाम से जाना जाता है? वांडीवास का युद्ध। क्लियर? और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 120 है, मुगल काल की किन्हीं चार साहित्यिक कृतियों का उल्लेख कीजिए। तो यहाँ पे देखिए कृतियां और रचनाकार दिए हुए हैं। अकबर नामा किसके द्वारा लिखा गया? अबुल फजल के द्वारा। रामचरितमानस तुलसीदास जी के द्वारा। हुमायूं नामा गुलबदन बेगम जो इसकी बहन थी हुमायूं की, और Ganga Lahari Pandit Jagannath. Clear? Question number 121 देखा जाए, बीबी का मकबरा नामक स्थान एवं राज्य कहाँ है तथा इसके निर्माणकर्ता कौन है? तो दोस्तों यह मकबरा औरंग औरंगाबाद यानी कि महाराष्ट्र में है तथा इसका निर्माणकर्ता औरंगजेब सोलह सौ उन्यासी ईस्वी में इसका निर्माण हुआ था। ये जो बीबी का मकबरा है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 122 जो है, आरामबाग की स्थापना किस शासक ने की थी? तो बाबर ने आगरा उत्तर प्रदेश में 1526 ईस्वी में आरामबाग की स्थापना की थी। तो दोस्तों ये इसे जो बाबर जो था इसे पेड़ पौधों का बहुत ही ज़्यादा शौक था, तो इसने बागीचे लगवाए थे। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 123 है, शालीमार बाग की स्थापना किसने की थी? तो शालीमार बाग की स्थापना श्रीनगर में जहांगीर ने की थी। क्वेश्चन नंबर 124 है, शेरशाह का मकबरा कहाँ है? तो सासाराम बिहार में। निर्माण करता है शेरशाह के पुत्र पंद्रह से 45 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 125 देखें, भारत में पक्की सड़कों वाला राज्य कौन है? तो भारत में पक्की सड़कों वाला राज्य महाराष्ट्र है। दोस्तों यहाँ पर होना चाहिए सर्वाधिक, तब ये क्वेश्चन ज़्यादा उपयुक्त लगता। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 126, भारत में सबसे बड़ा तथा सबसे छोटी राष्ट्रीय राजमार्ग का नाम बताइए। तो दोस्तों जो सबसे बड़ा राजमार्ग है वो है सेवन और सबसे छोटा राजमार्ग है ए सेवन। यहाँ पर देखिए सबसे छोटा राजमार्ग है फोर्टी सेवन ए।
यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 127 है, भारत के प्रमुख निर्यातक कौन कौन है? तो सूती वस्त्र, चाय, जूट, ये सब हमारे देश से निर्यात किया जाता है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 128 है, भारत का सर्वाधिक व्यापार किस देश के साथ होता है? तो भारत का सर्वाधिक व्यापार संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ होता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए डब्ल्यूटीओ का पूरा नाम पूछा गया तो वर्ल्ड वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन, इसका पूरा नाम है। और देखिए कंगारुओं का देश किसे कहा कहते हैं? तो कंगारुओं का देश ऑस्ट्रेलिया को कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 131 है, विश्व प्रसिद्ध पिरामिड कहाँ है? तो दोस्तों जो विश्व प्रसिद्ध पिरामिड है वो मिस्र में है। दुनिया की छत किसे कहते हैं? तो जो दुनिया की छत को तिब्बत, दुनिया की छत तिब्बत के पठार को कहते हैं। क्लियर, यानी कि पामेर का पठार जो कि तिब्बत में है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 133 है, यूरेशिया से आप क्या समझते हैं? एशिया महाद्वीप के पश्चिम में यूरोप महाद्वीप है। यूरोप तथा एशिया को मिलाकर यूरेशिया कहा जाता है। एशिया महाद्वीप के पश्चिम में यूरोप महाद्वीप, अब यूरोप और एशिया को मिलाकर ही क्या कहा जाता है? इन दोनों महाद्वीपों को मिलाकर क्या कहा जाता है? यूरेशिया। क्वेश्चन नंबर 134 विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन है? तो माउंट एवरेस्ट हिमालय, 8848 मीटर इसकी ऊंचाई है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर है 135, भारत के कुल क्षेत्रफल के कितने भाग पर कृषि की जाती है? तो दोस्तों 51% भाग में कृषि की जाती है। क्वेश्चन नंबर 136 है, अभ्रक उत्पादन में भारत का विश्व में स्थान बताइए। तो अभ्रक प्रथम राजस्थान में इक्यावन प्रतिशत तक उत्पादन होता है। तो दोस्तों अभ्रक में प्रथम प्रथम कौन है? वो है राजस्थान हमारे देश का, टोटल 51%। क्लियर। भारत में तांबा उत्पादन में प्रथम तीन राज्य कौन है? भारत में तांबा उत्पादन में प्रथम तीन राज्य हैं मध्य प्रदेश, राजस्थान तथा झारखंड। क्वेश्चन नंबर 138 देखा जाए, जस्ता उत्पादन में प्रथम राज्य कौन है? तो ये है राजस्थान। क्वेश्चन नंबर 139 देखें तो कोयला उत्पादन में भारत के प्रथम तीन राज्य क्रमशः बताइए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए झारखंड, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, ये तीन राज्य हैं। क्वेश्चन नंबर 140 देखें, सबसे प्रथम श्रेणी का कोयला किसे माना जाता है? तो दोस्तों एंथ्रेसाइट नामक कोयले को प्रथम श्रेणी का कोयला माना जाता है। क्लियर। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 141 है, भारत में बॉक्साइट का उत्पादन सबसे अधिक करने वाला राज्य बताइए। तो दोस्तों बॉक्साइट का उत्पादन सबसे अधिक होता है उड़ीसा में। स्वर्ण उत्पादन में प्रथम राज्य कौन है? तो स्वर्ण उत्पादन में प्रथम राज्य कर्नाटक है 98% और उस जगह का क्या नाम है? कोलार। क्लियर, कोलार की खान। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 143 है, पेट्रोलियम उत्पादन करने वाला क्षेत्र कौन कौन है? तो दोस्तों असम का डिगबोई, सुरमा घाटी, गुजरात का खंभात, अंकलेश्वर और महाराष्ट्र का मुंबई हाई। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 144 है, भारत में सबसे अधिक सड़कों वाला राज्य का नाम बताइए। यहाँ पे देखिए दोस्तों वही क्वेश्चन, सबसे अधिक पक्की सड़कों वाले, वही क्वेश्चन रिपीट किया है कि ये है महाराष्ट्र आपका। क्वेश्चन नंबर 145 है, संसद का संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है? तो दोस्तों संसद का संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति बुलाता है, लेकिन इसकी अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष। क्लियर? यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 146 है, संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति द्वारा किन किन स्थितियों में बुलाया जा सकता है? तो जब कोई विधेयक एक सदन से पारित होने के बाद दूसरे सदन में जाए और यदि एक दूसरे सदन द्वारा विधेयक अस्वीकार कर दिया गया हो, पहला कंडीशन। और दूसरा कंडीशन क्या है कि विधेयक पर किए जाने वाले संशोधन के बारे में दोनों सदन अंतिम रूप से असहमत हो गए हों तब। और तीसरी कंडीशन क्या होती है कि दूसरे सदन को विधेयक प्राप्त होने की तारीख से उसके द्वारा विधेयक पारित किए गए किए बिना छः माह से अधिक बीत गए हों, तो इन तीन कंडीशन में राष्ट्रपति संयुक्त अधिवेशन बुला सकता है। क्लियर? यानी कि राज्यसभा और लोकसभा की संयुक्त मीटिंग कर सकता है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 47 है, 147, संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? देखिए वही क्वेश्चन आ गया कि इसकी अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष यानी कि स्पीकर। और यहाँ पर देखिए 148 नंबर का क्वेश्चन है कि क्या धन विधेयक के संबंध में लोकसभा का निर्णय अंतिम होता है? क्या धन विधेयक के संबंध में लोकसभा का निर्णय अंतिम होता है? तो यहाँ पर देखिए हाँ लिखा है। क्या धन विधेयक के संबंध में संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था की जा सकती है? तो यहाँ पे लिखा है नहीं। क्वेश्चन नंबर 150 देखिए, प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन है? तो जी वी मावलंकर प्रथम लोकसभा अध्यक्ष हैं। वर्तमान में भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? तो दोस्तों ये टोटल है 25। और देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है 152, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के पद की योग्यता लिखिए। तो दोस्तों आपको पता ही है कि जो उच्च न्यायालय जब हम लोग पढ़ रहे थे डिटेल स्टडी में तो हमने आपको बताया था कि जो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश होगा वो भारत का नागरिक हो और उसकी एज लिमिट क्या थी, six to sixty two year.
उसकी एज जो होनी चाहिए वो 62 ईयर होनी चाहिए, मतलब उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और इसी तरह से अगर हम बात करें सर्वोच्च न्यायालय की, तो उसमें जो एज लिमिट थी वो 65 ईयर थी। क्लियर? आपको याद आ रहा होगा अगर आपने डिटेल स्टडी की होगी। तो ये इस न्यायाधीश के पद के लिए योग्यताएं होनी चाहिए। और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 153, आयकर किसे कहते हैं? तो आयकर के विषय में हम जानते हैं कि यह एक प्रत्यक्ष कर है जो व्यक्तियों के आय पर लगाया जाता है। यह सर्वप्रथम 1950 ईस्वी में लगाया गया था। व्यक्तिगत आय का कुछ भाग कर मुक्त रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें जो आय कर होती है वो प्रत्यक्ष कर होता है, हम अपनी आय कर को और के ऊपर नहीं डाल सकते हैं ना, क्योंकि यहाँ पे ये चीज़ें हमें खुद पे करनी होती हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग अपना अति लघु उत्तरीय प्रश्न समाप्त कर लेंगे। उसके बाद आप, आपका बचेगा लघु उत्तरीय प्रश्न इस सीरीज का, फिर आपका ये सीरीज फिनिश होगा तो हम लोग हिंदी की सीरीज भी पढ़ेंगे। क्लियर? तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये प्रयास आपको कैसा लगता है। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे हमारे सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो इसी तरह से आप अपनी मेहनत जारी रखिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।